नमस्कार, quick gyan चैनल में आपका स्वागत है। क्या आप भी अपने YouTube का search history delete करना चाहते हैं लेकिन आपका YouTube का search history delete नहीं हो रहा है, तो इस प्रॉब्लम को आप कैसे ठीक कर सकते हैं, तो इस वीडियो को देखते रहिए। तो चलिए सीखने के लिए चलते हैं अपने मोबाइल पे। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हम अपने मोबाइल पर है। मोबाइल पे आने के बाद अगर आप अपने YouTube का search history delete कर रहे हैं, वो डिलीट नहीं हो रहा है, उस प्रॉब्लम को आप ठीक करना चाहते हैं, तो इसके लिए आपको क्या करना है कि सबसे पहले आपको अपने फ़ोन में मोबाइल के डिस्प्ले को ऊपर से नीचे की ओर डाउन कर लेना है। डाउन करने के बाद आपको यह चेक कर लेना है कि आपके फ़ोन में मोबाइल डाटा ऑन है कि नहीं। कभी कभी होता है क्या कि लोग अपना मोबाइल डाटा ऑन करना भूल जाते हैं और वह YouTube का search history delete करने चले जाते हैं, जिनके कारण उनका YouTube का search history delete नहीं हो पाता है। तो यहाँ से आपको अपना इंटरनेट कनेक्शन चेक करने के बाद अगर यहाँ से आपका इंटरनेट कनेक्शन ऑन भी है तब पर भी आपका search history delete नहीं हो रहा है, तो आपको क्या करना है कि आपको अपने फ़ोन में एक बार एरोप्लेन मोड को ऑन करना है। ऑन करने के थोड़ा देर बाद फिर से इसको ऑफ कर देना है। इतना करने के बाद आपको क्या करना है कि यहाँ से इसको बैक करना है। बैक करने के बाद आपको अपने फ़ोन में प्ले स्टोर को ओपन करना है। तो चलिए प्ले स्टोर को ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद अब आपको सर्च पे क्लिक करना है और यहाँ पर आपको YouTube search करना है। YouTube search करने के बाद अगर आपके फ़ोन में YouTube का अपडेट आया हुआ है तो सिंपल आपको यहाँ से YouTube को अपडेट करना है। अपडेट करने के बाद आपको क्या करना है कि यहाँ से YouTube को कट कर देना है, रिसेंट से इसको हटा देना है। इतना करने के बाद अब आपको अपने फ़ोन में YouTube को ओपन करना है और वहाँ से YouTube का search history delete करके देखना है कि आपका YouTube का search history delete हो रहा है कि नहीं। अगर आपका प्रॉब्लम इतना से ठीक नहीं होता है तो अब आपको क्या करना है कि अपने फ़ोन में आपको सेटिंग्स को ओपन करना है। तो चलिए सेटिंग्स को ओपन करते हैं। सेटिंग्स ओपन करने के बाद आपको ऊपर की ओर स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद आपके फ़ोन में एक ऐप्स का ऑप्शन दिखेगा, तो आपको यहाँ पे जाना है। जाने के बाद इसमें आपको एक ऐप मैनेजमेंट का ऑप्शन मिलेगा, तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद फिर से आपको ऊपर की ओर स्क्रॉल करना है और इसमें आपको YouTube को ढूंढ लेना है। YouTube ढूंढने के बाद अब आपको YouTube पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको एक स्टोरेज यूजेज का ऑप्शन मिलेगा, तो आपको क्या करना है कि इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको एक क्लियर डाटा का ऑप्शन मिलेगा, तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है और उसके बाद आपको क्या करना है कि यहाँ से आपको डिलीट कर देना है। इतना करने के बाद यहाँ से आपको बैक करना है। बैक करने के बाद यहाँ पर आपको एक फर्स्ट स्टॉप का ऑप्शन मिलेगा, तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है और यहाँ से इसको फर्स्ट स्टॉप कर देना है। इतना करने के बाद आपको रिसेंट से इसको हटा देना है। हटाने के बाद अब आपको क्या करना है कि अपने फ़ोन में फिर से आपको YouTube को ओपन करना है। तो चलिए YouTube को ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद ऊपर में आपको एक प्रोफाइल आइकॉन का ऑप्शन मिलेगा, तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको नीचे में एक सेटिंग्स का ऑप्शन दिखेगा, तो आपको यहाँ पे जाना है। जाने के बाद आपको क्या करना है कि इसमें आपको मैनेज ऑल हिस्ट्री का ऑप्शन मिलेगा, तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का ऑप्शन दिखेगा। अब आपको क्या करना है कि YouTube का search history delete करने के लिए आपको नीचे में स्क्रॉल करना है। उसके बाद यहाँ पर डिलीट का ऑप्शन मिलेगा और नीचे में YouTube पर आप जो भी चीज़ सर्च किए होंगे वो दिखने लगेगा। तो यहाँ से अगर आप एकाएक ही डिलीट करना चाहते हैं, उसको सर्च हिस्ट्री को बारी बारी से डिलीट करना चाहते हैं, तो सिंपल आपको यहाँ पर एक क्रॉस का ऑप्शन मिलेगा, तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ से डिलीट हो जाएगा। फिर से आपको क्रॉस पे क्लिक करना है तो यहाँ से डिलीट हो जाएगा। अगर आप पूरा सर्च हिस्ट्री को एक ही बार में डिलीट करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको एक डिलीट का ऑप्शन मिलेगा, तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर एक डिलीट टुडे का ऑप्शन मिला हुआ है। अगर आप डिलीट टुडे पे क्लिक करते हैं तो आज जो भी यूट्यूब पर सर्च किए हैं वो यहाँ से डिलीट हो जाएगा। और यहाँ पे एक डिलीट कस्टम रेंज का ऑप्शन दिया गया है। अगर आप इस पर क्लिक करते हैं, आप कब से कब तक का डिलीट करना चाहते हैं यहाँ से उसको आपको सिलेक्ट कर लेना है। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपको नेक्स्ट करना है। उसके बाद यहाँ से इसको डिलीट कर देना है। तो चलिए यहाँ से इसको कट करते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको एक डिलीट ऑल टाइम का ऑप्शन मिलता है। अगर आप पूरे सर्च हिस्ट्री को एक ही बार में डिलीट करना चाहते हैं, क्लियर करना चाहते हैं, तो इसके लिए आपको क्या करना है कि डिलीट ऑल टाइम पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद नीचे में आपको एक डिलीट का ऑप्शन मिलेगा, तो आपको फिर से यहाँ पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको ओके पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ से जो आपका यूट्यूब का सर्च हिस्ट्री है वो पूरा डिलीट हो जाएगा। तो यहाँ से देख सकते हैं कि मेरा यूट्यूब का सर्च हिस्ट्री डिलीट हो गया है। उसके बाद यहाँ से आपको कट करना है और रिसेंट से इसको हटा देना है। हटाने के बाद आपको अपने फ़ोन में YouTube को ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपको सर्च बॉक्स पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ से देख सकते हैं कि मेरा जो YouTube का सर्च हिस्ट्री पूरा डिलीट हो गया है। तो अगर आपके फ़ोन में YouTube का सर्च हिस्ट्री डिलीट नहीं हो रहा था तो उस प्रॉब्लम को आप इस तरह से ठीक कर सकते हैं और अपने YouTube का सर्च हिस्ट्री को डिलीट कर सकते हैं। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक करें और इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।